दमोह पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। दमोह पुलिस के द्वारा एक अंतर्राज्यीय चोर गिरोह को पकड़ा गया है और गिरोह के छह सदस्यों को गिरफ्तार करने में पुलिस को सफलता मिली है। दरअसल दमोह के पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह द्वारा लगातार चोरी एवं नकबजनी के प्रकरणों में विशेष रुचि लेकर मशरूका की तलाश एवं आरोपी गणों की धरपकड़ हेतु सभी थाना प्रभारियों को निर्देशित किया गया था। इसी तारतम्य में 2 फरवरी को पुष्पेंद्र पटेल निवासी बरखेड़ा थाना रनहे द्वारा अपनी पत्नी के साथ बस में हुई चोरी के संबंध में थाना कोतवाली में रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी। थाना प्रभारी कोतवाली विजय सिंह राजपूत द्वारा श्रीमान अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक शिव कुमार सिंह दमोह एवं नगर पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में विशेष टीम गठित कर चोरी के मामले में संलिप्त आरोपी गणों की लगातार तलाश की जा रही थी। वहीं 9 फरवरी को कोतवाली पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी, जिसमें थाना कोतवाली पुलिस के द्वारा घटना दिनांक को चोरी में संलिप्त अंतर्राज्यीय गिरोह के सदस्य आनंद बहेलिया, रोहित कुमार, शनि बहेलिया, प्रीतम बहेलिया, फौजदार बहेलिया, रवि कुशवाहा सभी निवासी ग्राम नंदला, ऊसल थाना कुरावली जिला मैनपुरी उत्तर प्रदेश को गिरफ्तार कर आरोपी गणों के पास से एक रानी हार, एक छोटा हार, एक चांदी की थाली, मोरपंख बिक्री के पैसे, मशरूका कीमत करीबन दो लाख पचास हजार रुपये जब्त किए गए हैं। इस मामले में एक अन्य आरोपी फरार है। वहीं पकड़े गए आरोपियों को न्यायालय में पेश किया गया है। इस मामले पर दमोह के पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह ने जानकारी दी। Report ACN news.
कोतवाली पुलिस द्वारा एक अंतर्राज्यीय गैंग को का को पकड़ा गया है जो चोरी की घटनाएँ अंजाम देती थी। ये लोग जो है बसों में, ट्रेनों में, बस स्टैंड पे, तमाम जगहों पे ए, मोर पंखी का बेचने का काम के बहाने अपने शिकार का चयन करते थे और फिर अपनी चोरी की घटना को अंजाम देते थे। इस घटना में मैनपुरी के बहरिया लोग इन्वॉल्व हैं और इसमें एक आरोपी, मुख्य आरोपी फरार हो गया, वो हमको नहीं मिल पाया। वो कहीं और वारदात करने के नीयत से निकला था। जब इन लोगों को हमने पकड़ा तो संभवतः उसको इसकी जानकारी निकल मिल गई होगी तो भाग गया था। बाकी सभी छः लोग हमने पकड़े हैं जिनसे हमें काफ़ी हद तक मसरूका जब्त हुआ है। जो सामान जब्त हुआ है उसमें जो है ये लोग क्या करते थे, वारदात अंजाम देने के बाद तत्काल बाद जो है पूरा ज्वेलरी का बंटवारा कर लेते थे। इनके पास कटर भी होता था, वजन करने की मशीन होती थी। अपने अपने इस चोरी के काम में इसको तत्काल यूज मशीन के ज़रिए अपना हिस्सा बांट करके रख लेते थे। तो जो भी हमारे पास ज्वेलरी मिली है वो वजन करके काट कटी हुई ज्वेलरी मिली है और कुछ हिस्सा जो है मुख्य आरोपी के पास है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं और हमने छह आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायालय पेश कर रहे हैं।
सर ये भी संज्ञान में आया है कि वो किराए की लोग रखते थे।
हाँ कि ये लोग किराए से रुकते हैं और हमारे हमारी अपने दमोह की आम जनता से अनुरोध है कि किराएदारों को रखने से पहले पुलिस को अवश्य सूचित करें, क्योंकि यह आपकी सुरक्षा के लिए और शहर की सुरक्षा के लिए आवश्यक है।
तो क्या मामला था? कहाँ से चोरी हुआ था?
हाँ?
पूरा क्या मामला था?
पूरा मामला यह था कि एक महिला जो है बस स्टैंड पे थी और दम सम कहीं जाने की तैयारी में थी तो उसके उसके उसको उन्होंने टारगेट किया कि उसका सामान उसका जो सामान रखा था उसको इनको ये लगा कि वो अपने पास कुछ ज्वेलरी का आइटम रखी हुई है तो उन्होंने टारगेट करके उसकी ज्वेलरी से के, के पर्स को पूरा गायब कर दिया। उसमें करीब दस तोला सोना था।